दोस्तों, अगर आप अपने ब्लॉगर वेबसाइट पर अगर Custom Template मतलब कस्टम थीम लगाना चाहते हैं तो आप वो कैसे लगा पाएंगे, कैसे आप अपने थीम को नया लुक देंगे, कैसे आप अपने थीम को बेहतरीन मतलब प्रोफेशनल टाइप बना सकते हैं। तो आप उसे कस्टम थीम ऐड करके ही बनाना चाहते हैं और आपको नहीं पता है कस्टम थीम कैसे ऐड करना है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। चलिए फ्रेंड, यहाँ पर वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए और कोई दिक्कत आती है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। चलिए फ्रेंड, आपको अपने ब्लॉग के होम पेज पर आ जाना है। जब आप होम पेज पर आ जाएंगे तो आपको साइड में यहाँ पर कॉर्नर में बहुत सारे ऑप्शन दिखेंगे, पर आपको यहाँ पर लेआउट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो फ्रेंड, जब आप लेआउट पर क्लिक करेंगे इस तरह से जब थीम खुल जाएगी, तो फ्रेंड जब आपको यहाँ पर कुछ लेआउट इस तरह से दिखेगा अपनी थीम का, तो जब आपका थीम का लेआउट दिखेगा तो इस तरह से कहीं कहीं आपको एरर, मतलब ये एरर ऐसा है कि इसे सिर्फ आप अपने एच टी एम एल के ज़रिए ही एडिट कर सकते हैं। और आपको इस तरह से यहाँ पर जो थीम है वो आपको दिक्कत करती है कि आप जब एच टी एम एल आपको नहीं आता है तो आपको इसे कस्टमाइज़ करने में बहुत सारी दिक्कत आती है। लेकिन अगर आपको कस्टमाइज़ करना सीखना है एच टी एम एल से तो आपको मेरे ऊपर वीडियो में आई कार्ड में लिंक मिल जाएगा, आप वहां से भी जाकर एच टी एम एल से सीख सकते हैं। लेकिन अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, आपने एच टी एम एल के बहुत सारे वीडियो देख रखे हैं, तो आपको क्या करना है, आपको कस्टम थीम ऐड करना है, जैसे कि मैंने आपको बताया, तो वो मैं आपको बताऊंगा कैसे करेंगे। तो आपको यहाँ पर नहीं कर पा रहे हैं तो आपको सीधे चले जाना है लेआउट के जस्ट नीचे थीम का ऑप्शन, ठीक है। तो आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जब आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप जब थीम वाले ऑप्शन पर आएंगे तो आपको कुछ इस तरह का यहाँ पर इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा और आपकी जो थीम है वो लोडिंग का ऑप्शन आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो आपको जो आपकी थीम है वो यहाँ पर कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा आपको। और जो आपकी थीम है वो यहाँ पर जो कंप्लीट थीम आपकी होती है वो आपको कुछ इस तरह से यहाँ व्यू मिलता है, जैसे कि आपको यहाँ पर कंप्यूटर का व्यू ऐसे मिल जाएगा और मोबाइल का ऐसे। तो इससे पहले जब आप कस्टम थीम यहाँ पर ऐड करेंगे उससे पहले यहाँ पर आपको एक बैकअप रिस्टोर का ऑप्शन मिलेगा। तो जब भी आप कोई कस्टम थीम या टेम्पलेट्स ऐड करते हैं तो आपको यहाँ पर बैकअप लेना क्यों ज़रूरी होता है, क्योंकि जब आप बैकअप लेते हैं तो जो आपने अपनी वेबसाइट पर पहले से मतलब जो थीम पर काम कर रखा है, अगर आप उसे बैकअप नहीं लेंगे तो वो आपका ख़राब हो जाएगा। वो ख़राब कैसे होगा, अगर आपने कोई दूसरी कस्टम थीम ऐड की है तो वहाँ पर ऐड करने के बाद जब आप उसमें कोई काम करते हैं, बाई चांस आपको लगता है वो वाली जो थीम आपने कस्टम ऐड की है वो आपके लिए ठीक नहीं है, लेकिन आपने इससे पहले जो आपकी थीम थी जो कि इस समय है, अगर आपने उसका बैकअप नहीं लिया होगा तो आप दोबारा से उसे कैसे आप दोबारा से अपलोड कर पाएंगे और कैसे आपने जो पहले से काम कर रखा है दोबारा उसे वापस ला पाएंगे। जब आप बैकअप लेंगे तभी लेके आ सकते हैं ना।
तो इसलिए आपको यहाँ पर बैकअप लेना बहुत ज़रूरी है। तो आपको सबसे पहले यहाँ पर बैकअप पर क्लिक करना है। जब आप बैकअप पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपको इस तरह से टैब खुलेगा और यहाँ पर आपको थीम बैकअप रिस्टोर का ऑप्शन मिल जाएगा। अब यहाँ पर फ्रेंड आपको दो ऑप्शन दिखाई देते हैं। फर्स्ट ऑप्शन क्या है तो मैं आपको बता दूं, यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन Download Theme, मतलब यहाँ पर जो आपने थीम पहले से ऐड कर रखी है उस पर जो भी आपने काम कर रखा है वो सब आप यहाँ पर Download Theme के जरिए बैकअप ले पाएंगे। जो भी आपने थीम में काम किया होगा तो आप Download Theme पर क्लिक करके उसका बैकअप ले सकते हैं। जब आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद इस तरह से यहाँ पर आपका प्रोसेस होगा और उसके बाद आपको यहाँ पर कॉर्नर पे आपको जो फाइल है वो डाउनलोड होते हुए दिख जाएगी। तो जस्ट अभी आप देखेंगे तो आपको इस तरह से यहाँ पर आपकी फ़ाइल डाउनलोड हो जाएगी। और उसके बाद आपको क्या करना है फ्रेंड, सेकंड ऑप्शन जो आपको दिखाई दे रहा है तो यहाँ पर चूज़ फाइल, जो आप थीम आपको ऐड करनी है कस्टम, तो यहाँ से आपको उस पर क्लिक करना है। जब आप चूज़ फाइल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो फाइल है आपको सिलेक्ट करनी है। यहाँ पर टैब खुलेगा, टैब खुलने के बाद आपको जो लोकेशन है उस लोकेशन पे चले जाना है। तो, तो फ्रेंड यहाँ पर एक टैब खुल चुका है, तो मैंने यहाँ पर एक थीम अपनी रख रखी है ऑलरेडी पहले से ही। तो आपने जो भी थीम रख रखी है आप उस लोकेशन पे भी जा सकते हैं साइड से अपने, और मैंने यहाँ पर ये थीम कर रखी है। तो आपको इस थीम को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने से पहले आपको एक चीज़ मैं बता दूँ, आप वही थीम यहाँ पर अपनी ऐड कर सकते हैं, मतलब टेम्पलेट ऐड कर सकते हैं जिसका एक्सटेंशन XML हो, ठीक है। ये फाइल का एक्सटेंशन होता है, इसी फाइल को सिर्फ आप ऐड कर सकते हैं, मतलब इसी थीम को ऐड कर सकते हैं आप जब इस पर इस तरह का XML डॉक्यूमेंट जो एक्सटेंशन है लिखा हुआ हो। तो जब आप ये लिखा हुआ होगा उसी को फाइल सिलेक्ट करना है आपको, जैसे ऊपर लिखा है ये नहीं करना है। तो आपको यहाँ पर इसे सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद ओपन पे क्लिक करेंगे। जब आप ओपन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको प्रोसेस होते हुए दिख जाएगा, जो आपकी थीम है वो आपको दिख जाएगी, उसका नाम आपको यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर ऑरेंज हो जाएगा, ये अभी तक नहीं हो रहा था तो आपको तो उभरा सा लगेगा और इस पर आपको क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर प्रोसेस हो जाएगा, आपको दिख रहा है बराबर में। और उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर जब थीम आपकी पूरी तरह से यहाँ पर अपलोड हो जाएगी और यहाँ पर अपलोड सक्सेसफुली का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है, नोटिफिकेशन आ रहा है। उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, जो आपकी थीम है वो जो आपकी थीम है यहाँ पर आपकी ऐड हो चुकी है। उसके बाद आपको यहाँ पर साइड में व्यू ब्लॉग का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर क्लिक किया, अभी कस्टम थीम की है तो मेरी वेबसाइट का भी नाम आपको यहाँ पर नहीं मिलेगा देखने के लिए, लेकिन जो मेरी पोस्ट है वो आपको यहाँ पर दिख जाएंगी, यहाँ से ऑटोमेटिकली उठा लेगा। जो भी आपकी पोस्ट है वो भी आपको दिख जाएंगी यहाँ पर, लेकिन आपको यहाँ पर कंप्लीट इस तरह से नहीं दिखेगा जो आपने डिज़ाइन किया है। तो इससे पहले जो हमने थीम थी वो डिज़ाइन कर रखी थी, तो वहाँ पर जो हमारे मेनू वगैरह थे सब सेट थे, ठीक है। अगर आपको नहीं पता है मेनू कैसे यहाँ पर कस्टमाइज़ करने हैं और कैसे आप अपने अनुसार इनका नाम और आप डाउन में भी जो उनके नाम ऐड कर सकते हैं, तो आपको मेरा वीडियो आई कार्ड में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाके डायरेक्टली कस्टमाइज़ करना सीख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपकी थीम का कुछ लुक इस तरह से दिख जाएगा और आपको अपनी जो पोस्ट इस तरह दिख जाएंगी। थोड़ा स्क्रॉल करेंगे जो भी पोस्ट आपकी आ जाएंगी। तो कुछ तरह लेकिन कुछ जगह पर आपको एरर मिलेगा, यही एरर आपको कस्टमाइज़ करनी पड़ेगी अपनी थीम, जहाँ पर आप इसे एडिट करके काफ़ी बेहतरीन और प्रोफेशनल बना सकते हैं। तो आपको यहाँ पर काफ़ी अच्छा लुक भी देखने के लिए मिलता होगा। तो आपको कुछ इस तरह से आपका लुक मिल जाएगा देखने के लिए, ठीक है। तो आप इसी तरह से ही अपनी कोई भी कस्टम थीम को ऐड कर सकते हैं। दूसरी एक चीज़ और बता देता हूँ मैं आपको, दोबारा से जब अपने पेज पर आ जाएंगे तो आपको यहाँ पर जो आपकी थीम है वो यहाँ पर इस तरह से व्यू देखने के लिए जो मिल रहा है, तो इसमें आपका जो व्यू है वो आपको यहाँ पर कंप्यूटर का और मोबाइल का जैसे मैंने बताया। लेकिन अगर आपको अपने मोबाइल का यहाँ पर इस तरह से व्यू नहीं आता है और आपको बहुत ज़्यादा जूमिंग दिखाई देता है और आपको यहाँ पर कुछ अच्छा नहीं दिख रहा है, आपका जो मोबाइल की स्क्रीन के हिसाब से सेट नहीं है, तो आपको इस सेटिंग पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इस तरह से टैब खुलेगा। अगर ये नो पर आपको मिलता है तो आपकी जो थीम है वो ढंग से सिलेक्ट नहीं दिखेगी। अगर यस पे है तो आपको यस रहने देना है, अगर नो है तो आपको यस करके इसे सेव कर देना है और आपको इसकी तरह जैसे अभी दिख रहा है तो मोबाइल का व्यू दिखेगा। अगर ऑटोमेटिकली हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं दिखता है उसके लिए मैं आपको बता रहा हूँ। और यहाँ से आप अपनी थीम को कस्टमाइज़ कर सकते हैं और एच टी एम एल से भी कर सकते हैं। अगर आपको जैसे मैंने बताया, आपको नहीं बताया कि आपको कैसे अपनी थीम कस्टमाइज़ करनी है, तो यहाँ पर एच टी एम एल से आता है तो आप एच टी एम एल से कर सकते हैं और डायरेक्टली कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अगर आपको नहीं पता इसे एच टी एम एल से कैसे कस्टमाइज़ करते हैं तो आपको मेरा आई कार्ड में इसका लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर इसे कस्टमाइज़ करना सीख सकते हैं अपने मेनू वगैरह को, ठीक है, थीम को। और चलिए फ्रेंड, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में Share कीजिए और अपने दोस्तों में हो सके और लोगों को भी Share कीजिए। चलिए फ्रेंड, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू.